हैकर्स एक बड़े कमाल का तरीका आजकल इस्तेमाल करते हैं। आप सुनना क्या करते हैं वो लोग। आपने वीबीए मैक्रो का नाम सुना होगा जो कि एक्सेल में, वर्ड में, इवन पावर पॉइंट में चलती है। तो उसमें आप लोगों ने कुछ ऐसा कोड लिख सकते हो जो कि आपके विंडोज़ का डेटा कलेक्ट करके किसी सर्वर पे भेज सकता है, या फिर आपका personal data within macro program ला सकते हो आप। हैकर्स क्या करते हैं कि इस तरह की एक मैक्रो इनेबल्ड फाइल बनाते हैं। जैसे मान लो एक्सेल एस एम बना ली उन्होंने, एक एक्सेल शीट बना ली जिसमें मैक्रोज इनेबल्ड है। मैक्रोज बेसिकली है प्रोग्रामिंग विद इन एक्सेल। उसमें वो कोड लिख के आपको फाइल भेजते हैं और आपसे कुछ इस तरह की बात करते हैं कि आप उस फाइल को खोलोगे, जैसे आप जॉब में सिलेक्ट हो चुके हो, या फिर वो बोलेंगे कि यार इस डॉक्यूमेंट को खोलो, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट है, या फिर किसी का नाम लिख देंगे, आपके लव्ड वंस का नाम लिख देंगे, वो बोलेंगे भाई इसको खोल के देखो, ये तो भाई बहुत बड़ा सीक्रेट है। तो आप खोल के देखोगे जैसे ही आपका कंप्यूटर हैक हो जाएगा। कैसे हैक हो जाएगा कंप्यूटर आपको मैं बताता हूँ। जैसे ही आप खोलोगे उस फाइल को, ऑटोमेटिकली वो एग्जीक्यूट हो जाएगी मैक्रो, आपका डेटा चुरा लेगी, या तो आपकी कोई फाइल चुरा लेगी, या कोई ऐसी सेंसिटिव इन्फो चुरा लेगी कि आपको उसका भुगतान लेटर पैसों में करना पड़ेगा। मे बी आपका बैंक अकाउंट खाली हो जाए, मे बी आपको कोई ऐसी चीज़ का लॉस हो जाए जैसे कि आपका एक कोई पर्सनल अकाउंट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, and it might cost you a lot of money. अब क्या होता है कि Gmail काफ़ी स्मार्ट है, तो इस तरह की कोई मैक्रो भेजता है तो Gmail उसको कहता है कि भाई नहीं, ये जो मैक्रो है वो एक मैलिशियस फाइल है, तो डू नॉट ओपन इट. अब हैकर क्या दिमाग लगाता है सुनना, वो आपको एक ईमेल करेगा कुछ इस तरह का, कहेगा कि यार कुछ इशू के कारण आप ये पीडीएफ फाइल डाउनलोड करके इसकी डॉट पीडीएफ एक्सटेंशन को रीनेम करके एक्सेल एसएम कर लो। मतलब उसने बेसिकली भेजी तो आपको एक एक्सेल फाइल, लेकिन उसने उसकी एक्सटेंशन को डॉट पीडीएफ कर दिया। फिर वो आपको रीजंस देता है, कहता है कि भाई देखो ड्यू टू सम रीजन आपको ये डॉट पीडीएफ को चेंज करके एक्सेल एसएम करना पड़ेगा। आप भोले वाले कर लोगे, आपको यार चलो ठीक है कर लेता हूँ। जब उसने आपको वो फाइल भेजी ना Gmail के माध्यम से, उसने उसकी एक्सटेंशन को डॉट पीडीएफ कर दिया ताकि फाइल चली जाए, क्योंकि अगर उसने मैक्रो इनेबल्ड फाइल कर दी तो फाइल जाएगी नहीं। और एक बार फाइल आपके पास आ गई तो आपका अकाउंट हैक हो सकता है। अब आप Gmail को भी जो है दोषी नहीं ठहरा सकते, क्योंकि Gmail कहेगा भाई ये तो पीडीएफ थी, मैं कैसे स्कैन करता। Gmail थोड़ा सा यहाँ पर पीछे है, लेकिन SquareX नाम की एक एक्सटेंशन है जिसके अंदर दो फीचर्स हैं बड़े कमाल के, वो हम देखेंगे इस वीडियो में। पहला फीचर जो है वो ये है कि आप लोग इस तरह के अटैक से बच सकते हैं। डायरेक्टली वहीं के वहीं SquareX रोक लेगा, आपको बता देगा कि भाई ये फाइल मैलिशियस है, ये एक्चुअल में एक डॉट पीडीएफ है ही नहीं, किसी ने आप लोगों को बेवकूफ़ बनाकर ये डॉट पीडीएफ के नाम पर एक्सेल एसएम भेजी है। तो आप इस तरह के मैलिशियस अटैक से बच जाते हो। दूसरी चीज़ ये है कि आप वहीं के वहीं without actually opening the document आप उस डॉक्यूमेंट को खोल के देख सकते हो कि किस किस ने उसको एडिट किया है, एक्चुअल में वो कौन सी फाइल है। जैसे कि दिख तो डॉट पीडीएफ रही है, लेकिन एक्चुअल में अगर वो एक्सेल फाइल है तो बता देगा एक्सटेंशन आपको, SquareX की एक्सटेंशन कहेगी भाई साहब ये एक डॉट पीडीएफ नहीं है, ये एक एक्सेल है, आपको बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। मैंने एक वीडियो बनाया था, अगर आपको SquareX के बारे में नहीं पता तो आप देख लेना और इस एक्सटेंशन को इंस्टॉल कर लेना। सिंपली क्रोम स्टोर पे जाके इसको इंस्टॉल कर लेना, डिस्पोजेबल ब्राउजर, फाइल व्यूअर, और उसी के साथ साथ बहुत सारे फीचर्स थे इसमें जो कि मैंने जिनकी बात भी करी थी आप लोगों से। तो वो सारे फीचर्स के साथ साथ ये दो फीचर्स आज हम एक्सप्लोर करेंगे। तो कंप्यूटर स्क्रीन में मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ, स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि ये फीचर्स किस तरह से काम करते हैं और क्यों आपको SquareX की एक्सटेंशन अपने कंप्यूटर में रखनी चाहिए। सो गाइस, मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन में और मैं जो आप लोगों को यहाँ पर बताने की कोशिश कर रहा हूँ उसको आप ध्यान से सुनना। देखो यहाँ पर मेरे पास कुछ फाइल्स हैं, ठीक है, और मैं कुछ मेल्स आप लोगों को दिखाऊंगा। ये कैल्क डॉट पीडीएफ है। सबसे पहले आप कैल्क डॉट एक्सएल एस एम को देखो जिसमें एक मैक्रो है जो कि मैलिशियस है, ठीक है।
मेरी बात को याद रखना, मैलिशियस मैक्रो मैंने इसमें डाली हुई है। इसके बाद मैंने सेम फाइल को रिनेम करके एक पीडीएफ बना दी है। अब मैंने यहाँ पर क्या करा, दो ईमेल्स भेजे। एक तो मैंने भेजा पीडीएफ वाला अटैच करके, और जो दूसरा डॉक्यूमेंट मैंने भेजा वो भेजा एक्सेल एस एम वाला। तो जो एक्सेल एस एम वाला डॉक्यूमेंट था वो आया मेरे स्पैम में, लेकिन पीडीएफ डिटेक्ट नहीं हो पाई। पीडीएफ मेरी स्पैम में नहीं गई। पीडीएफ मतलब लगा इसको Gmail को कि ये मैलिशियस डॉक्यूमेंट नहीं है। तो मैंने SquareX की एक्सटेंशन इंस्टॉल कर रखी है, इसलिए यहाँ पर मैलिशियस डॉक्यूमेंट लिख कर आ रहा है। बता दूँ आप लोगों को, आप लोग का नहीं लिख कर आएगा, बट ज़रा सोचो, सेम फाइल मैंने भेजी पीडीएफ, सेम फाइल मैंने यहाँ पर भेजी एक्सेल एस एम, लेकिन जो एक्सेल एस एम है वो इसने डिटेक्ट कर ली एज अ मैलिशियस फाइल, मतलब Gmail ने स्पैम में डाल दी, लेकिन ये वाली फाइल इसने गो थ्रू कर दी। यानी कि अगर मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि भाई due to security reason we had renamed the file to PDF, तो अब यहाँ पर देखो कि कोई भी इंसान अगर इसको एक्सेल एस एम में रिनेम करके वापस से लाएगा तो ये वाली फाइल बन जाएगी। और मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ इस फाइल को एग्जीक्यूट करके क्या होगा। तो मैं यहाँ पर calc dot Excel S M को यहाँ पर मैं इनेबल कंटेंट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर देखो इसने ई एक्स ई एग्जीक्यूट कर दी। मैंने अभी ये जो फाइल है बड़ी हल्की फुल्की बनाई है, सिर्फ calculator dot E X E जो है एग्जीक्यूट कर रही है मैक्रो। लेकिन भाई ज़रा आप ये सोचो यहाँ पर कि अगर ये मैक्रो के कोड में मैं कोई और मैलिशियस फाइल एग्जीक्यूट कर दूँ तब क्या होगा। समझ लो आप लोग क्या यहाँ पर हैकर जो है गेम खेल रहे हैं। तो इस चीज़ को स्टॉप करने के लिए अब आपको कैसे पता चलेगा यार, आप कोई खोजते थोड़ी ना रहोगे कि यार मैं जो है ये वाली फाइल कहीं एक्सेल एस एम वाले इस स्कैम का शिकार तो नहीं बन जाऊँ। हो सकता है भाई आपकी कंप्यूटर में पीडीएफ फाइल डल जाए और उसके बाद उसको किसी और प्रोग्राम से रीनेम कर दिया जाए। तो ये एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी रिस्क है और आपका कंप्यूटर कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है। तो इससे बचने के लिए आप लोग क्या करोगे कि SquareX की इस एक्सटेंशन को डालोगे और यहाँ पर स्मार्ट इंटीग्रेशन में आकर आप इनेबल कर लोगे स्कैन फॉर मलिशियस डॉक्यूमेंट्स और additional view options for attachments. ये दोनों मैं आप लोगों को बताता हूँ क्या है। तो अगर आप लोगों को मेरा पुराना SquareX का वीडियो नहीं देखा है तो उसको देख लेना, उसमें मैंने बेसिक्स बताए SquareX के। लेकिन ये जो दो फीचर्स हैं इन दोनों को मैं आपको जल्दी से डेमो करके बताता हूँ। स्कैन फॉर मैलिशियस डॉक्यूमेंट्स तो आप लोगों ने देखा, यहाँ पर इसने फ्लैग कर दिया इसको एज अ मैलिशियस डॉक्यूमेंट और इसको भी कर दिया flag as a malicious document. Gmail नहीं कर पाया, Gmail ने ये वाला जो मेरा डॉक्यूमेंट है एक्सेल एस एम वाला उसको तो स्पैम में पटक दिया, लेकिन इसको स्पैम में नहीं पटक पाया। उसको लगा ये पीडीएफ फाइल है तो ठीक है ये, ठीक है। तो अब क्या होता है ना कि जो Gmail है, जैसे कि अब ऐसा नहीं है कि Gmail सारे काम करे, Gmail जो होता है वो उसका काम है, वो एक मेल क्लाइंट है, ठीक है, वो ईमेल वगैरह भेजने के लिए है। वो इतना सिक्योरिटी को लेकर मतलब है सीरियस, ऐसा नहीं है कि सीरियस नहीं है, बट उतना ज़्यादा ड्रिल डाउन नहीं करता है सिक्योरिटी। अब अब अगर आप Gmail से शिकायत करोगे कि यार ये पीडीएफ आ गई, यार मेरा कंप्यूटर हैक हो गया, तो Gmail आपसे कहेगा क्यों कर रहे हो ये हरकतें, क्यों रीनेम कर रहे हो। लेकिन एक जो नॉर्मल यूज़र होता है ना, उसके पास इतनी ज़्यादा अकल होती नहीं है, मतलब टेक्निकल अकल नहीं होती है, वो टेक्निकली ये चीज़ नहीं समझ सकता कि यार रीनेम करने से कितना बड़ा खतरा हो सकता है, मैक्रोज क्या होती हैं। बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता होगा मैक्रोज क्या होती हैं। मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ ज़रा लिख के किस कितने लोगों को पता है मैक्रोज क्या होती हैं, कि यार कोड भी एग्जीक्यूट हो जाता है एक्सेल से।
नहीं पता होता है सबको। अब यहाँ पर एक चीज़ वर्थ मेंशनिंग ये है कि SquareX इतनी सारी चीज़ें कर पा रहा है, उसका रीज़न ये है कि जब आप एक्सटेंशन को इंस्टॉल करते हो तो ब्राउज़र में रहते रहते आपके कंप्यूटर की रिसोर्सेज का इस्तेमाल करके ये सारे काम करता है, जिससे कि ये ईजी हो पाता है SquareX के लिए सारे कंप्यूटेशंस करना, मैलिशियस डॉक्यूमेंट डिटेक्ट करना और जो जो आपको ये दिखा रहा है वो करना। इसी के साथ जब आप ये मैलिशियस डॉक्यूमेंट डिटेक्ट होने के बाद इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो आप देखो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, या तो आप सेव फाइल व्यूअर में क्लिक कर, यहाँ पर क्लिक करके सेव फाइल व्यूअर में इसको देख सकते हो। दूसरी चीज़ जो आप कर सकते हो वो ये है कि आप इस फाइल को क्लीन अप कर सकते हो, यानी कि आप क्लीन करके इसको डाउनलोड कर सकते हो, इसमें से मैक्रो निकाल सकते हो। अब आप देखो यहाँ पर you can choose to download as PDF. अब क्या होता है कि जब आप डाउनलोड एज पीडीएफ करते हो तो ये इसकी पीडीएफ बना के आपको कम से कम दिखा देगा कि यार इसके अंदर क्या है, तो आपको पता चल जाएगा कि भाई ओवरऑल इसके अंदर है क्या। इंस्टेड कि आप एक्सेल एस एम को डाउनलोड करो और उसके बाद फिर मैक्रो चल जाए और कोई मैलिशियस इन्फेक्शन आपके कंप्यूटर में लग जाए। तो मैं वेट करता हूँ इसके कन्वर्जन का। तो यहाँ पर देखो कि ये सारा डेटा जो है मुझे देखने को मिल गया। तो ये मैक्रो फ्री फाइल का जनरेशन जो है मैंने कर दिया। मैं इसी फाइल को सेव फाइल व्यूअर में भी खोल सकता था। अगर मैं यहाँ पर open in save file viewer करूँगा तो देखो यहाँ पर ये प्रिपेयर कर रहा है डिस्पोजेबल फाइल व्यूअर, और ये डिस्पोजेबल फाइल व्यूअर को लोड करके मुझे ये फाइल दिखा देगा डिस्पोजेबल फाइल व्यूअर में। आप देखो एज एक्सेल ही दिखा देगा। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैं यहाँ पर इसको एज एन एक्सेल चला सकता हूँ, मैं इंसर्ट पे क्लिक कर सकता हूँ, ड्रॉ पे क्लिक कर सकता हूँ, मतलब जो छोटे मोटे एक्सेल वाले काम है वो मैं यहीं के यहीं कर सकता हूँ अपने ब्राउजर में रहते हुए। और अगर ये फाइल आपकी कॉन्फिडेंशियल है तो आप जब इसको क्लीन अप करते हैं तो फाइल आपके ब्राउजर में ही रहती है, which means कि फ्रॉम सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव अगर आप चाहते हो कि कहीं भी किसी भी सर्वर में आपकी फाइल ना जाए तो ऐसा भी मुमकिन हो सकता है अगर आप लोगों ने SquareX की एक्सटेंशन डाउनलोड करी है। तो ओवरऑल बड़े कमाल के फीचर्स हैं और आपको एक बहुत बड़े मैलिशियस अटैक से बचाते हैं। अब एक और चीज़ मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ। आप अगर चाहो तो टेक्निकल डिटेल्स देख सकते हो इस फाइल के बारे में। आप देख सकते हो कि भाई इसकी एक्सटेंशन क्लेम तो कर रहा है पीडीएफ है, लेकिन एक्चुअल में ये एक्सेल एसएम है। तो यहीं के यहीं आपके ब्राउजर में पता चल गया कि ये एक एक्सेल एसएम है भाई, लेकिन इसको दिखाया जा रहा है, प्रस्तुत किया जा रहा है एज अ पीडीएफ। तो ये एक सिक्योरिटी थ्रेट है। तो कुल मिलाकर शुरू में ही पकड़ लिया इसने कि भाई ये एक सिक्योरिटी थ्रेट है, इससे बच के रहो। बहुत बढ़िया। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो इसके बारे में बता रहा है कि भाई इसमें ऑटो एग्जीक्यूशन लगी हुई है, यानी कि जैसे आप खोलोगे वरूबो को, जैसे कि आपने देखा मेरा कैलकुलेटर खुल गया, तो वो चीज़ यहाँ पर होती है, ठीक है। तो सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर पता चल गई, कौन इसका ऑथर है, यहाँ पर देखो इसके क्रिएटर का नाम लिख कर आ गया और मॉडिफायर का नाम लिख कर आ गया, लास्ट मॉडिफाई कब हुई थी, मतलब आपने फाइल को खोला ही नहीं है, खोला तो क्या आपने डाउनलोड तक नहीं किया है, और ये सारा डेटा आप लोगों को मिल जा रहा है। How cool is that. तो यार जो हैकिंग की ये टेक्निक है ये बड़ी Innovative है, और इस Innovative टेक्निक से कैसे बचना है, SquareX जैसे एक्सटेंशन को डाउनलोड करके रखो, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हो और बहुत सारे फीचर्स ही आपको देती है। अगर पुराना वीडियो आप लोगों ने मेरा नहीं देखा SquareX का तो उसको भी देख लेना। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.